स्पीडी कोकिंग में आपका स्वागत है आज जुकनी का करी बनाते हैं जुकनी बिल्कुल खीरे की तरह दिखता है यह तुराई जैसा भी दिखता है दूर से देखके दोका हो जाता है पर पास से जब आप देखेंगे चुएंगे तो आपको लगे अर यह तो डिफेंट सब सबसी और आजकल यह सब जगह मिलता है और बहुते होता है इसमें कुछ मसाला डालके बनाना नहीं पड़ता है आप जैसे भी बनाई है यह तेस्टी लगता है इसको अब काट लिजें काटनी के बाद इसमें बहुत रिच न्यूटियंट्स होते हैं इसलिए बहुत पॉप कड़ाई चड़ाई है अद्रक लसुन का पेस्ट थोड़े दालिए तो प्याज डाल के भून लीजे फिर इसको डाल दीजे डाल के सिम में बनाई है और ढखके बनाएंगे तो और भी चल्दी बन जाता है इसमें नमक मिर्च हल्दी डाल दीजे कोई मसाला डालने का ज़रू तो बन गल जाने लगता है तो उसमें तोड़ा हरा दनिया डाले हरा दनिया और लास्ट में नीबू डाल दीजे तो यह वैसे भी स्वाधिश्ट होता है और आप जिस तरह से भी बनाएंगे यह सब को बहुत पसंद आएगा